हेलो, नमस्कार। आज हम बनाएँगे बेसन का मीड़ा, है ना? तो इसके लिए मैंने है ना एक कटोरी बेसन ले लिया है, ये देखिए, है ना? और इसको छान लें अच्छे से। आप कोई भी बर्तन ले लें, नापना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि हम उसी से है ना बेसन घोलेंगे, पानी डालेंगे। ये देखिए, तो एक कटोरी ले लें, कोई भी कप की ज़रूरत नहीं है, कटोरियाँ बर्तन घर में होते हैं ना, उसी से ही हम माप कर सकते हैं अच्छे से। नाप कर ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास है ना कप ही हो तो ही हम खाना अच्छे से बना सकते हैं। तो कटोरी ले ली है मैंने एज़ यूजुअल जो हमारे घर में बर्तन होते हैं। तो जिस स्टील की कटोरी है 200 ग्राम का पानी आता है इसमें, और एक कटोरी भर के लिया है मैंने, पोला भर के नहीं लिया है। और इसको मैंने छान लिया है और थोड़ा सा तेल डाल के, एक स्पून तेल डाल के और हींग डाल के मैंने गरम कर लिया है इसको। वो ज़्यादा जलाना नहीं है, जो हमारा रोटी का तवा होता है ना, मैंने उसी पे ही बेसन गरम होने डाल दिया है एक दो बार हिला के। अब है ना हम है ना पालक लेंगे, क्योंकि हम हेल्दी वर्जन में बना रहे हैं। तो पालक है ना ये दिख रही है थोड़ी सी, मैंने बहुत सारी पालक का यूज़ किया है, जो एक गड्डी मिलती है ना वो, और ये मेथी है, है ना। तो पालक ले लें और मेथी ले लें, ये पूरा एक गड्डी पालक है। और इसको है ना जूलियन में अच्छे से काट लें। ये देखिए, थोड़ी डंठल भी ले लें, डंठल है ना जो सॉफ्ट होते हैं ना, वो भी ले सकते हैं, क्योंकि है ना डंठल में भी है ना न्यूट्रिशन वैल्यू होती है और उसका मोर फ्लेवर होता है। थोड़ा खाने में ऐसे रहता है, लेकिन हम ले सकते हैं, है ना। हेल्दी खाना बनाना है तो हमको ये सब चीज़ें थोड़ा सा देखना पड़ता है। तो मेरी पालक कट गई है ये, ये देखिए, बारीक कट कर लें, अगर डंडियाँ हैं तो उसको भी बारीक बारीक कट कर लें, और वो भी अच्छी लगती हैं खाने में ना। ये देखिए, और है ना पालक हमारी कट के रेडी हो गई। ये देखिए, ये है ना पूरी 300 ग्राम पालक है और ये मेथी है ना। पालक मेथी ले लें और ये हमारा बेसन है। तो इन चीज़ों की हमको ज़रूरत पड़ेगी। ये देखिए, और हमारा बेसन ठंडा हो गया है। अब हम है ना इसको एक बर्तन में पलटेंगे इसको, ये देखिए, और इसके डिल्ले फोड़ लें, हाथ से कर लें। एक हम प्याज लेंगे और लहसुन लेंगे, ये देखिए, और उनको छील लें अच्छे से और काट लें। और हम ना आधा कप मूंगफली के दाने लेंगे, ये देखिए ये भुने हुए हैं, और हरी मिर्ची लेंगे। अब हम पैन में मोटे पैंदे का बर्तन लेंगे, ये आइन का है, और हम इसमें सर मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। ये देखिए, एक चमचा भर के, जिससे दाल परसते हैं ना छोटा, उससे डाल दिए। अब हमने जीरा डाला है एक स्पून, मतलब आधी स्पून है भर के, एक नहीं आधी स्पून है। और हींग, हींग थोड़ी ज़्यादा डाली है मैंने, चार पिंच है। और अब हम लहसुन डालेंगे, ये देखिए। और किसी की भी चीज़ को जलाना नहीं है हमें, बस इस बात का ध्यान रखना है। अब हम हरी मिर्ची लेंगे एक मुट्ठी, माने कि सेवन नंबर हरी मिर्ची है ये, और बहुत तीखी मिर्ची है, जो छोटी आती है ना तीखी मिर्ची, ये वाली मिर्ची है।
बहुत ही पतली, छोटी, बहुत ही तीखी आती है ना, उससे हमारी सब्ज़ी में टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। अगर आप ज़्यादा तीखा नहीं पसंद करते हैं तो दो डाल लीजिए, लेकिन है ना पाँच छः डालने से अच्छा बनता है, तीखा नहीं होता है। और हम है ना एक कप भर के एक ऑनियन है ये प्याज लेंगे, इसको भी है ना बारीक कट करना है, चॉपिंग करनी है इसको भी, और जलाना नहीं है किसी भी चीज़ को। फ्लेम हमारा अभी हाई है, ये देखिए। और इसको बस सौटे करना है अच्छे से, मतलब अच्छे से एक स्टोव गर्म हो जाए और ट्रांसपेरेंट हो जाए, ज़्यादा जलाना नहीं है किसी भी मसाले को। ये देखिए, है ना, हाई फ्लेम पे मैं कर रही हूँ। अब हम है ना उसी से ही है ना दो कटोरी भर के पानी डालेंगे। एक कटोरी हमारा बेसन है ना, तो दो कटोरी भर के आप पानी डाल दीजिए और हाथ से मिलाइए, क्योंकि इसमें ना गुठले रहते हैं तो उसको फोड़ते भी जाइए। ये देखिए, हाथ से मिलाने से कुकिंग हमारी अच्छी होती है और प्यार भी रहता है और पॉजिटिविटी भी बहुत रहती है। ये देखिए, और ऐसे इसके डिल्ले होते हैं ना, वो खोल लीजिए। ये देखिए, हींग डाली थी ना, हींग है, ऑयल है। और ये देखिए हमारा कितना प्याज है। पहले हम डालेंगे मेथी ऑयल में, पहले हम मेथी डालेंगे। ये देखिए मैंने साइड कर लिया है सारा मसाला, प्याज, लहसुन, अदरक। ये देखिए अदरक नहीं डाला है मैंने, लहसुन डाला है। इसको गर्म हो जाए अच्छे से, फिर हम पालक डालेंगे। ये देखिए ये बहुत ही भाजी है, ये देखिए पूरा पूरा एक गड्ढी है ये पालक का। ये देखिए अभी और डालूँगी मैं। ये देखिए इससे क्या रहता है ना, एक तो खाना हमारा हेल्दी बनता है और ऊपर से न्यूट्रिशन वैल्यू और हरी भाजी है ना खाने में ऐड हो जाती है, क्योंकि जनरली हरी भाजी खाने से मुंह बनाते हैं बच्चे, बड़े भी बनाते हैं कभी-कभी तो। ये देखिए इसको है ना, और है ना ये हमारा बेसन है ना ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। ये देखिए चम्मच हमारी गाढ़ी लग रही है ना, बस ऐसा चलने लायक हो जाए, ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए। ये देखिए हम जैसे हम लस्सी छाछ बनाते हैं ना, इस टाइप का होना चाहिए। छाछ तो फिर भी पतली होती है, थोड़ा गाढ़ा चाहिए। ये देखिए पालक और मेथी हमारी सौटे हो गई है। अब हम मिला देंगे सारा मसाला। ये देखिए प्याज, लहसुन अब हम साइड करेंगे। अब हम डालेंगे हल्दी, धनिया और मिर्ची। ये बहुत ही थोड़ा-थोड़ा मसाला है, चार पिंच हल्दी है और चार पिंच ही मिर्ची पाउडर है और चार पाँच मिर्ची ही धनिया पाउडर है और नमक है, मतलब कि आधी आधी स्पून है, आधी आधी स्पून और चार पिंच हल्दी है। अब हम है ना ये बेसन हमने जो घोला था ना वो डालेंगे। ये देखिए तेज़ गैस रहेगा और जल्दी जल्दी चलाना है। अभी ये गाढ़ा है, आधी कटोरी पानी हम और डालेंगे धो के बर्तन को। ये देखिए आप इसको है ना रोकना नहीं है इस टाइम, कंटिन्यूसली इसको चलाएंगे हम। ये देखिए है ना, थोड़ा केयरफुली। फ्लेम हमारा हाई रहेगा, स्लो कर दीजिए अगर आप बिगनर हैं तो। मैंने देखिए है ना आधा कटोरी से ज़्यादा पानी और लिया है, यानी कि तीन कटोरी इसमें पानी लग गया है पूरा। दो कटोरी से मैंने बेसन घोला था और आधी कटोरी मैंने और डाला है, आधी से थोड़ा ज़्यादा, मतलब पौने तीन कटोरी हो गया। ये देखिए, और इसको चलाइए हाई फ्लेम पे तो ये गाढ़ा हो जाएगा। और इसकी क्या पहचान होती है कि ये पैन छोड़ देगा, अपने आप ही सरकने लगेगा। अभी ये कच्चा है, चिपक रहा है ना ये, ये देखिए अभी ये पैन छोड़ने लगेगा। ये देखिए, तो इसका मतलब है हमारा मीड़ा बनके रेडी है। ये देखिए, ये देखिए चमक आ जाती है एक, तो आपको पता लग जाता है। और बिल्कुल ही बैलेंस मसाले डालने हैं। ये देखिए बहुत ही थोड़े। अब हम मैंने जो कुटा हुआ ये है ना, आ, इसके मूंगफली के दाने हैं ना कुटे हुए, ये ये भुने हुए हैं, इसको कूट के डाल दीजिए आधा, जैसे हम साबूदाने की खिचड़ी में डालते हैं ना, आधा कुटा हुआ आधा पिसा हुआ, और इसको मिला दीजिए अच्छे से। ये देखिए सारा समेट दीजिए और इसको मिला दीजिए अच्छे से, है ना। ये देखिए कस के हाई फ्लेम पे इसको मिलाना है। ये देखिए और ये पैन छोड़ दिया है। ये देखिए इसका मतलब है ये अभी हो गया है। ये देखिए है ना, रेडी हो गया है हमारा मीड़ा बनके। अब हम एक प्लेट लेंगे और उसमें घी लगाएंगे। तो ये है ना थोड़ा सा तेल लगा लें, वो नहीं भी लगाएंगे तो भी ये उठ जाता है, है ना। ये देखिए और इसको जमा दीजिए अच्छे से। और है ना इससे भी खाना खाते हैं, जैसे ये है ना प्लेट में, इससे भी खाना खाते हैं ऐसे ही। चूँकि अगर आप खाना नहीं खा रहे हैं, आधा प्लेट देखिए ख़त्म हो गया है, अब इसको ठंडा हो गया है, अब इसको कट कर लीजिए। तो एज ए स्नैक भी खा सकते हैं इसको, वैसे भी खा सकते हैं। ये three in one four in one recipe है और इसको स्नैक्स की तरह भी इसको यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए आप है ना टमाटर की चटनी, मेयोनीज है ना, केचप डाल के कैसे भी इसको यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए आप है ना ब्रेड स्लाइस में भी, ब्रेड के स्लाइस में भी आप इसको रख सकते हैं, मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। और ऐसे कट करके इसकी सब्ज़ी भी बनाते हैं, है ना। पूरा मसाला बना के कढ़ाई में इसकी सब्ज़ी भी बनाते हैं। और जो मिर्च मसाला है हमने बैलेंस डाला है तो इसकी सब्ज़ी भी बनाते हैं। चूँकि मैं सब्ज़ी नहीं बना रही हूँ, एज ए स्नैक्स की तरह, साइड डिश की तरह हम यूज़ करेंगे इसको। ये देखिए ये हमारी है ना मीड़ा बन के रेडी है। ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं और वेजिटेबल भी हमारी बहुत अच्छे से यूज़ हुई है। ये देखिए इसकी सब्ज़ी भी बनाते हैं, बहुत अच्छी बनती है, है ना। तो उसमें ना मिर्च मसाला हमको पूरा डालना पड़ेगा क्योंकि इसमें है ना बैलेंस मसाले हैं। ये देखिए है ना, इसको कढ़ैया बोलते हैं। अगर इसकी सब्ज़ी बन जाती है तो इसको कढ़ैया बोलते हैं और इसको वैसे मीड़ा बोलते हैं। और ये फिंगर फिंगर स्ट्रिप्स की तरह भी इसको काट कर सकते हैं, ये देखिए। और इसको ऐसे ही खा सकते हैं स्नैक्स के लिए, ये देखिए। और इसको रख सकते हैं और नहीं तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। Thank you so much, thank you, thank you, thank you so much.